नमस्कार दोस्तों, आज आपको बताऊंगा कि क्या GST Registration, जो हमारा रजिस्ट्रेशन होता है आपके नाम पे, जो प्रोप्राइटरशिप है, क्या वो किसी और के नाम पे ट्रांसफ़र हो सकता है या नहीं। आपको बता दूं, वीडियो पहली बार देख रहे हो तो लाइक कर देना, चैनल को कर लेना सब्सक्राइब। एडसेंस का जो डिसेबल हुआ है मेरा गूगल एडसेंस, उसका अभी भी अपडेट नहीं है, जो मुझे रेगुलर देख रहे हैं उनके लिए बता रहा हूँ। जैसे कोई अपडेट आता है मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको बताता हूँ कि GST Registration किसी और के नाम पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं आप या नहीं। तो मेरे हिसाब से अकॉर्डिंग टू मी, और मैंने अभी कस्टमर केयर पे बात नहीं की है, जो मुझे प्रैक्टिकल नॉलेज है उसके बारे में ही, उससे रिलेटेड ही मैं बता रहा हूँ आपको। बाकी एक बार कस्टमर केयर पे आप लोग ज़रूर कंफर्म कर लेना कि ऐसा पॉसिबल है या नहीं, लेकिन मेरे अकॉर्डिंग जो मुझे लगता है वो नहीं है। क्यों, वो बताता हूँ। जब भी आप प्रोप्राइटरशिप का रजिस्ट्रेशन कराते हैं जीएसटी का, तो उसमें बीच का जो पैन नंबर होता है वो आपका होता है, और बाकी स्टार्टिंग में लगता है स्टेट का कोड, और लास्ट में तीन जो आफ्टर पैन नंबर जो होता है वो तीन डिजिट का कुछ कोड होता है, one Z two, one Z O, one Z something, ये जेड समथिंग, जेड ज़रूर लगता है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो अगर आपको किसी और के नाम पे ट्रांसफ़र करना है तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, जाना होगा डिपार्टमेंट, वहाँ से आप जाके आपको करवाना होगा, तभी पॉसिबल है। अगर पॉसिबल होगा तभी करेंगे। मुझे लगता है पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर वो जीएसटी नंबर किसी और के नाम पे ट्रांसफ़र होता है तो उसका पैन नंबर कोई और होगा प्रोप्राइटरशिप का। लेकिन यही कंडीशन अगर फर्म कंपनी वगैरह में है तो उसमें वो अंडरटेकिंग लेटर होता है, वो करके किसी को भी एग्जिट और किसी को भी इन किया जा सकता है, लेकिन वो फर्म कंपनी इन सब में है। मैं अभी प्रोप्राइटरशिप का बता रहा हूँ आपको, GST Registration नहीं हो सकता है मेरे अकॉर्डिंग, ये कहूँगा। करवाना है आपको तो डिपार्टमेंट जाना होगा, जो भी आपका डिपार्टमेंट है जीएसटी का, वहाँ पर जिस भी अंडर वार्ड सर्कल के अंडर आता है वहाँ जाके आपको बात करनी होगी। लेकिन वो अगर जीएसटी ट्रांसफ़र करना है तो वो सेम टू सेम तो नहीं होगा, क्योंकि किसी और के नाम पे अगर प्रोप्राइटरशिप का रजिस्ट्रेशन होता है तो उसका पैन नंबर अलग होता है, तो वो पैन नंबर जो है वो बीच में आ जाएगा। तो इसका सीधा सीधा मतलब है कि आपका जीएसटी चेंज हो जाएगा पूरा का पूरा। क्यों? स्टेट कोड चलो सेम रहेगा लेकिन पैन नंबर सेम नहीं होगा। तो वो पैन नंबर अगर आप चाहे नया लें जीएसटी नंबर तो भी वही बात होती है, और इतना परेशान हो आपकी चेंज हो, ट्रांसफ़र हो, डिपार्टमेंट जाएँ और फिर उसके बाद हो ना हो, और क्या कहते हैं कस्टमर केयर से भी बात करें, वो जो प्रोसीजर बताएं हो या ना हो, ये कंफर्म नहीं है। क्यों? क्योंकि अभी मुझे, मैंने खैर तो बात नहीं की है कस्टमर केयर पे अभी इस बारे में, लेकिन मैं अपना जो एक्सपीरियंस है वो बता रहा हूँ। तो उसके लिए आप डिपार्टमेंट जाएंगे तो उससे जब डिपार्टमेंट भी जाएंगे तो उसका जो जीएसटी नंबर है, अब मान लीजिए मेरा जीएसटी नंबर है और आपके नाम पे मैं करने वाला हूँ, तो आपका जो पैन नंबर है वो बीच में आता है जीएसटी के, तो आपका अलग है। तो सबसे पहले तो वो अगर करेंगे भी ट्रांसफ़र तो मेरे ही जीएसटी को जो जीएसटी नंबर है उसमें बीच में तो उसका पैन कार्ड आना ही आना है, ठीक है।
तो इस कंडीशन में पहले वाला जीएसटी जो है वो आपको कैंसिल कर देना चाहिए और दू-, दूसरा है उसके नाम पे ले लीजिए। ये एक सरल सा जो है प्रोसीजर है, मेरे हिसाब से ये आपको फॉलो करना चाहिए। ये वीडियो इसलिए क्योंकि कमेंट आया था किसी का कि क्या ट्रांसफ़र कर सकते हैं GST Registration का जो ओनरशिप है वो कि, आ, किसी और के नाम पे ट्रांसफ़र कर सकते हैं क्या, तो नहीं कर सकते हैं। क्योंकि नहीं, नहीं क्यों नहीं कर सकते हैं उसका मैंने अभी आपको बता दिया कि क्यों नहीं कर सकते हैं। आप डिपार्टमेंट जाएंगे, हो सकता है कोई प्रोसीजर हो, लेकिन जब पैन नंबर ही आपका प्रोप्राइटरशिप का अलग हो जाएगा उस बंदे का, यानी कि दूस-, दूसरे जिसके नाम पे आप ट्रांसफ़र करना चाह रहे हैं, तो पूरी तरह से GST Registration तो नया हो गया GST Registration. तो इससे अच्छा है अपना कैंसिल करो, उसका नया अप्लाई करके करवा लो, ये आसान तरीका हो सकता है आपके लिए। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को Like Share Subscribe कर दें। नमस्कार।